आज के हमारे इस video का topic है what is a percentage impedance in transformer. जो दोस्तों हमारा Transformer होता है उसके अंदर percentage impedance क्या होता है उसके बारे में हम बात करेंगे। और साथ ही साथ दोस्तों इसके अंदर हम क्या करेंगे, तीन क्वेश्चन लेके चलेंगे जिससे हमारा जो percentage impedance है उसका हमारा सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। दोस्तों मेरे पास में तीन क्वेश्चन ये है। पहला क्वेश्चन दोस्तों मेरा है कि Transformer में percentage impedance क्या होता है, और दूसरा क्वेश्चन है Transformer के अंदर percentage impedance कितना होना चाहिए, और इसके अलावा तीसरा है कि Transformer में percentage impedance का क्या इफेक्ट पड़ता है Transformer के अंदर, तो उसके बारे में हम बात करेंगे। दोस्तों आपको मैं इसके अंदर एक चीज बताना चाहता हूँ, जो Transformer में जो percentage impedance होता है उसको कई अलग अलग नामों से भी बोला जाता है, तो आपको कभी कंफ्यूज नहीं होना, वो तीनों नाम एक ही होता है। जैसे दोस्तों तीन नाम मेरे सामने ये है, एक तो है Impedance voltage percentage और percentage impedance और impedance percentage. तो दोस्तों तीनों चीजें एक ही चीज है, आप कभी कंफ्यूज मत होइएगा। पहले क्वेश्चन की हम बात करें कि Transformer में percentage impedance क्या होता है। अब दोस्तों हमारा जो Transformer है, Transformer क्या होता है कि एक समय पर दोस्तों हमारा क्या है कि फुल लोड पे काम करना स्टार्ट करता है। जब भी दोस्तों Transformer हमारा फुल लोड के ऊपर का, फुल लोड के ऊपर का वर्क करेगा तो उसके अंदर क्या होता है कि दोस्तों हमारा voltage drop होने लगता है। तो इसी को ही क्या है कि हम percentage impedance कहते हैं। तो वो किस तरीके से कहते हैं तो उसके बारे में हम बात करते हैं। दोस्तों मेरे पास में एक Transformer है, Transformer में दोस्तों मैंने इसको आर, वाई और बी दिया, ठीक है, ये मेरा इनपुट सप्लाई हो गया। और यहाँ से दोस्तों मेरे को क्या होगा, आउटपुट मिल जाएगा आर, वाई और बी। मैंने क्या किया, इसके आउटपुट के अंदर बहुत सारा लोड कनेक्ट कर दिया। यहाँ से मैंने इसको एक मोटर से जोड़ दिया, मेरी जितनी कंपनी की मोटर है वो सब मैंने इस मोटर से जोड़ दी, सॉरी इस Transformer से जोड़ दी। और इसके अलावा कंपनी की जो भी मेरी लाइट है तो उन लाइटों को मैंने क्या किया, इस Transformer से जोड़ दिया। तो दोस्तों क्या होगा कि एक समय पर मेरे Transformer के ऊपर क्या होगा कि फुल लोड पड़ने लग जाएगा। लोड पड़ने पर क्या होगा, इसका जो इनपुट है, जहां से हम इसको इनपुट दे रहे हैं, तो इसके अंदर क्या है कि हमारा दोस्तों वोल्टेज का क्या है कि लॉस होने लग जाता है। तो वो लॉसेज जो होता है वोल्टेज का, voltage drop जो होता है हमारा, तो वही हमारा percentage impedance कहलाता है। अब दोस्तों इसके अंदर क्या होता है कि voltage drop निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ता है कि हमारा जो percentage impedance होता है उसके अंदर हमें हमारा जो प्राइमरी जो वोल्टेज होता है, जो हमारा प्राइमरी वोल्टेज होता है, तो उसका हम इसको गुणा करते हैं। तो इससे क्या है कि हमारा percentage इन पे सॉरी voltage drop कितना निकला तो वो हमारा उसका आंसर हो आ जाता है। तो दोस्तों जैसे कि आपके सामने एक नेम प्लेट शो हो रही होगी जिसके अंदर हमारा जो percentage impedance लिखा हुआ है 4.5% और हमारा इसका इनपुट वोल्टेज लिखा हुआ है 11000। अब मैं इसको क्या करूंगा, इससे मैं मल्टीप्लाई करूंगा 0.045 इंटू 11,000, यानी कि 11000 मैंने इसको मल्टीप्लाई करा है। तो दोस्तों मेरा आंसर आता है चार सौ पचानवे वोल्ट, यानी कि अब मेरा जो voltage drop आया तो वो यह आया कि चार सौ पचानवे वोल्टेज। अगर जो मेरा voltage drop आया चार सौ पचानवे, तो इसका मतलब दोस्तों ये हुआ कि हमारा Transformer जब फुल लोड के ऊपर वर्क करता है तो उस समय हमारा जो voltage drop होता है वो चार सौ पचानवे मेरे इनपुट के अंदर voltage drop होंगे। अब दोस्तों जब Transformer फुल लोड पर वर्क करता है तो उसकी प्राइमरी साइड के अंदर दोस्तों क्या है कि हमारे चार सौ पचानवे voltage drop होगा। अब दोस्तों एक समय पर क्या होता है कि हम क्या करते हैं कि इस voltage drop को रोकने के लिए, इस voltage drop को मेंटेन करने के लिए दोस्तों हम क्या करते हैं, tap changer का यूज करते हैं। जो हमारा tap changer आता है तो उसका हम यूज करते हैं voltage drop को रोकने के लिए। तो वो किस तरीके से करते हैं तो हम इसका tap changer का दोस्तों हम थोड़ा सा आगे बात करेंगे video के अंदर। तो दोस्तों सबसे पहले मैं ये आपको ये बताना चाहता हूँ कि अगर हमारा जो एस साइड है है ना, जो हमारा एस साइड के अंदर हमारा voltage drop हो रहा है तो हमारा जो अल्टी साइड होगा तो उसके अंदर भी दोस्तों हमारा जो वोल्टेज होगा, वोल्टेज का ड्रॉप होगा। ये ज़ाहिर सी बात है, आपको पता ही है कि एस साइड के अंदर हमारा voltage drop हो रहा है तो हमारी अल्टी साइड के अंदर भी हमारा क्या होगा, वोल्टेज का ड्रॉप होगा। जब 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 हमारा Transformer दोस्तों क्या है कि कोई भी लोड पर काम नहीं कर रहा होता, जब दोस्तों Transformer है, हमारा Transformer है किसी भी लोड के ऊपर काम नहीं कर रहा है, तो उस समय क्या होगा कि हमारा जो Transformer है तो उसका क्या है कि voltage drop दोस्तों बहुत कम होगा, बिल्कुल न के बराबर उसके अंदर voltage drop होगा। अगर हमारा Transformer अगर किसी फुल लोड पे काम कर रहा है तो दोस्तों अच्छा खासा उसमें voltage drop होगा। हमें voltage drop का पता दोस्तों हमारे जो percentage impedance होता है तो उससे पता चलता है कि हमारा voltage drop कितना हो रहा है Transformer के अंदर। तो दोस्तों ये हमारा जो पहला क्वेश्चन था वो हमारा पहला क्वेश्चन दोस्तों हमारे क्लियर हो गया। ठीक है दोस्तों, अगर हम दूसरे क्वेश्चन की बात करें कि Transformer में percentage impedance कितना होना चाहिए तो उसके बारे में हम बात करते हैं। दोस्तों हमारा जो Transformer है तो सब Transformer के अंदर दोस्तों क्या है कि अलग अलग तरह के percentage impedance सबका अलग अलग लिखा हुआ रहता है। तो वो मैंने दोस्तों एक टेबल बनाई है, इसके अंदर आप ये देख सकते हो। दोस्तों मेरे पास में एक टेबल है तो इसके अंदर लिखा हुआ है कि अप टू 630, यानी कि इससे कम जो हमारा Transformer है, जिससे जो भी कम केवीए के हमारा Transformer है तो उनका percentage impedance कितना होना चाहिए, फोर परसेंट। तो छह सौ इकतीस से बारह सौ पचास तक होना चाहिए फाइव परसेंट, और बारह सौ इक्यावन से लेके पच्चीस सौ लेके पच्चीस सौ तक का हमारा छह परसेंट इसका होना चाहिए। तो दोस्तों ऐसा करके मैंने पूरी एक टेबल बना रखी है, इससे मैं पता है इसका जो percentage impedance है सबका मैंने इनके सामने लिखा हुआ है, तो आप ये देख सकते हैं कि इन सबका अलग अलग तरह का percentage impedance होता है। तो दोस्तों हमारा सेकंड क्वेश्चन जो था वो भी हमारा क्लियर हो गया। अगर हम तीसरे क्वेश्चन की बात करें कि Transformer में percentage impedance का क्या फर्क पड़ता है तो उसके बारे में हम बात करते हैं। जैसे कि जैसे हमारा Transformer में, तो Transformer के अंदर दोस्तों क्या होता है कि हम जब भी हम Transformer को पैरेलल के अंदर कनेक्ट करते हैं, दोस्तों हमारे कभी कभी बड़ी बड़ी इंडस्ट्रियल जो कंपनीज होती है तो वो क्या करती है कि जो Transformer होता है उनको पैरेलल के अंदर कनेक्ट करने की कोशिश करती है। तो पैरेलल के अंदर कनेक्ट करने से दोस्तों हमारा क्या होता है कि Transformer के ऊपर बहुत सी कंडीशन आती है, तो उस कंडीशन को हम फॉलो करते हुए तभी हम Transformer का फॉलो करने के बाद में ही दोस्तों हम क्या है कि Transformer का पैरेलल के अंदर कनेक्शन कर सकते हैं। जब हम Transformer के अंदर दो पैरेलल के अंदर कनेक्शन किया जाता है तो दोस्तों कोशिश यही, यही की जाती है कि उन दोनों का जितना भी percentage impedance है, दोनों Transformer का दोस्तों हमारा जो भी percentage impedance है वो बराबर रहे। पर दोस्तों ऐसा क्या है कि प्रैक्टिकली मतलब पॉसिबल नहीं होता है कि ज़रूरी नहीं है कि मान लो इसका मेरा फोर परसेंट है तो इसका भी मेरा फोर परसेंट ही हो, तो ज़रूरी नहीं होता, दोनों का अलग अलग भी हमारा हो सकता है। तो ऐसी कंडीशन आने के लिए दोस्तों हम क्या करते हैं कि Transformer में मतलब जो अगर हमें तो देखो दोस्तों क्या है कि हमें बराबर जो percentage impedance है वो नहीं मिला, बट क्या होता है कि अगर हम अलग अलग percentage impedance के अगर Transformer को पैरेलल के अंदर कनेक्ट करते हैं तो दोस्तों हमारे हमारे सामने एक कंडीशन यही आती है कि उसके अंदर voltage drop होगा, जाहिर सी बात है। अगर दोस्तों voltage drop होता है तो उसके अंदर हम क्या करते हैं कि हम एक tap changer का यूज करते हैं। तो tap changer का यूज किस तरीके से करते हैं कि दोस्तों जो हमारा tap changer होता है तो उसको क्या करता है, उसके अंदर क्या किया जाता है, जो हमारी जो प्राइमरी वोल्टेज होता है, जो हमारी दोनों दोनों Transformer की दोस्तों हमारी प्राइमरी जो वाइंडिंग होती है तो उसके अंदर हम क्या करते हैं कि tap changer का यूज़ करते हैं। तो tap changer का दोस्तों हम यूज़ करते हैं तो उस समय क्या है कि हमारे वोल्टेज को हम मेंटेन कर सके। अगर हमारा voltage drop हो रहा है प्राइमरी साइड में तो उस वोल्टेज को वो मेंटेन कर ले और हमें आउटपुट के अंदर एक अच्छा खासा वोल्टेज दे दे। तो इसलिए दोस्तों हम क्या करते हैं कि tap changer का यूज़ करते हैं। तो दोस्तों मैं tap changer के अंदर आपको इसके अंदर एक चीज़ एक और बताऊँ कि जो हमारा tap changer है तो इसलिए दोस्तों हमारे क्या है कि प्राइमरी साइड के अंदर, दोनों साइड के अंदर हमारा tap changer का यूज़ किया जाता है। अब दोस्तों tap changer का यूज़ करने का तरीका क्या है, जैसे कि हम मान लो हमारे Transformer में परसेंटेज, जिस Transformer का दोस्तों हमारे percentage impedance कम होगा, जैसे दोस्तों मेरा ये Transformer है, इसका अगर percentage impedance जो हमारा कम है तो क्या होगा कि इसके अंदर जो वोल्टेज होगा वो काफी ज्यादा होगा, ठीक है। वोल्टेज हमेशा इसमें ज्यादा रहेगा। और इसके अलावा कि मेरे पास में एक Transformer ये है, ठीक है, दो, दो नंबर का Transformer मेरे पास में ये है, अगर इसका percentage impedance ज्यादा होगा, है ना, तो क्या होगा, हमारा जो वोल्टेज होगा वो इसका कम होगा। तो इन सब चीजों को दोस्तों फेस करने के लिए, इन सब चीजों को मेंटेन करने के लिए क्या होता है कि tap changer का यूज किया जाता है। तो क्या होता है कि tap changer से हमारा प्राइमरी साइड में इसको कनेक्ट कराया जाता है दोनों Transformer की, तो इससे क्या है कि दोस्तों हमारा जो voltage drop है तो वो कम हो जाता है और tap changer के से हमें जो आउटपुट में वोल्टेज मिलना होता है वो सही तरीके से मिल जाता है। और इसके अलावा भी जब भी हमारा Transformer फुल लोड पे काम करता है तो उसके अंदर जैसे मैंने आपको ये बताया कि चार सौ पचानवे वोल्टेज का ड्रॉप हो रहा है, तो वो ड्रॉप हमारे tap changer क्या होता है कि ड्रॉप को रोकने का काम करता है। अब जिसका percentage impedance कम होता है तो इजी वे में दोस्तों हमारा जो Transformer है वो क्या है कि लोड पे काम करना स्टार्ट कर देता है। तो उस समय भी दोस्तों हम क्या है कि tap changer का हम यूज करते हैं। जैसे कि दोस्तों Transformer के अंदर ऊपर अगर फुल लोड पड़ेगा तो लोड पड़ने पर क्या होगा कि उसके अंदर जो, जो क्या बोलते हैं प्राइमरी जो वोल्टेज है, तो वोल्टेज का क्या होगा कि हमारा उसके अंदर voltage drop होने लग जाएगा। तो इसलिए कि हम इस वजह से भी दोस्तों हम क्या है कि tap changer का हम लोग यूज करते हैं। और इसके अलावा भी दोस्तों हम इसके बारे में और आगे बात करें, जिस Transformer का percentage impedance कम होगा तो वो ओवरलोड ज़्यादा हो जाएगा और percentage impedance का यूज हम शॉर्ट सर्किट जो कैलकुलेशन होता है तो उसके अंदर में इसका यूज करते हैं। अब दोस्तों शॉर्ट सर्किट कैलकुलेशन किस तरीके से, जैसे कि दोस्तों मेरे पास में Transformer है, Transformer अगर फुल लोड पे काम कर रहा है, कम से कम भी दोस्तों बहुत ज़्यादा लोड के ऊपर वो काम कर रहा है, तो क्या होगा एक समय में हमारा Transformer शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। शॉर्ट सर्किट होने पर शॉर्ट हो जाएगा, तो शॉर्ट होने पर क्या होगा पूरी तरीके से ब्लास्ट हो जाएगा। तो उस समय क्या होता है कि हम उस चीज़ को कैलकुलेट करने के लिए दोस्तों हमारे पास में क्या होता है कि एक percentage impedance होता है। तो percentage impedance से ही हम कैलकुलेट कर सकते हैं कि हमारा जो Transformer के अंदर ओवर करंट जो उसके अंदर फ्लो हुआ है तो वो कितना हुआ है, तो उसके आधार पर हम percentage impedance के आधार पर हम जो ओवर करंट है वो हम निकाल सकते हैं। और इसी के अलावा दोस्तों हम क्या करते हैं कि जो सर्किट ब्रेकर होता है, आपने देखा होगा कि हमारे इलेक्ट्रिकल के अंदर सर्किट ब्रेकर का सबसे ज्यादा यूज किया जाता है। तो सर्किट ब्रेकर के सिलेक्शन के लिए भी हम percentage impedance हमारे लिए बहुत ज़्यादा मायने रखता है। तो percentage impedance से हम सर्किट ब्रेकर का सिलेक्शन भी करते हैं और इसी के अलावा दोस्तों हमारी शॉर्ट सर्किट करंट जो हमारे Transformer के अंदर जब फ्लो होती है, जिस वजह से हमारा क्या है कि Transformer शॉर्ट हो जाता है, तो कितना ओवर करंट Transformer के अंदर फ्लो हुआ था, तो वो क्या है कि हम percentage impedance की सहायता से हम इसका शॉर्ट सर्किट करंट कैलकुलेशन कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको video कैसी लगी, video को लाइक जरूर करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।